हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Poco C65 Android mobile phone में आप अपने mobile फ़ोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके mobile phone mobile phone जो है ना स्लो चार्ज होता है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, सबसे पहले mobile फ़ोन को रिबूट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें देखिए रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका mobile phone automatic switch off हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है ना। अगला काम ये करना है कि आपके आप देखिए अपने mobile फ़ोन को कभी भी चार्ज करते हैं ना तो mobile फ़ोन को चार्ज करने के लिए आपको हमेशा अपने फ़ोन के साथ वाला चार्जर आपको यूज़ करना है। कभी कभार ऐसा होता है हम किसी भी दूसरे mobile फ़ोन का चार्जर यूज़ कर लेते हैं अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए, इससे हमारा फ़ोन जो है ना स्लो चार्ज होता है, क्योंकि देखिए दूसरे mobile फ़ोन का जो चार्जर होता है वो हमारे फ़ोन को अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाता है, इस कारण mobile फ़ोन स्लो चार्ज होता है। एक बात और ध्यान रखनी है, कभी भी आप अपने mobile फ़ोन को चार्जिंग पर लगाते हैं तो mobile फ़ोन को चार्जिंग पर लगा के अपने फ़ोन को इस्तेमाल नहीं करना है, इससे भी mobile फ़ोन जो है ना स्लो चार्ज होता है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने mobile फ़ोन का सॉफ्टवेयर चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए सबसे पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर ये अबाउट फ़ोन के सामने अगर ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम करना क्या है कि आपके mobile फ़ोन का जो चार्जिंग पोर्ट होता है ना, जहाँ पर आप अपने चार्जर का वायर अपने फ़ोन से कनेक्ट करते हैं, तो mobile फ़ोन का जो चार्जिंग पोर्ट होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, mobile फ़ोन के चार्जिंग पोर्ट में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण भी mobile फ़ोन स्लो चार्ज होता है। तो ध्यान रखिएगा mobile फ़ोन के चार्जिंग पोर्ट को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो चार्जिंग पोर्ट के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, फ़ोन का चार्जिंग पोर्ट बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि चार्जिंग पोर्ट को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, mobile फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों mobile फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट नहीं करना है, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। रीसेट आप लिखेंगे ना तो नीचे आपको फैक्ट्री रीसेट का एक ऑप्शन होगा थोड़ी देर में यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये देखिए फैक्ट्री रीसेट पे आपको टैप कर देना है। आपको इस वाले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके जो फ़ोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे mobile फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे, इससे आपके mobile फ़ोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपके फ़ोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों आपके mobile फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, अपने वहाँ पर फ़ोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके mobile फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपका mobile फ़ोन स्लो चार्ज हो रहा है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो mobile फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है।